दोस्तों, एक काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है DElEd कोर्स को लेकर। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। DElEd जो कोर्स है, आने वाले कुछ समय में बिहार में भी आप पूर्ण रूप से ये बंद होने वाले हैं। इसको लेकर आज के हिंदुस्तान आप खबर जब देखेंगे तो उसमें इसका अपडेट दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि देश भर में चार वर्षीय ITEP, जिसका पूरा नाम इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम होता है, इस प्रोग्राम के तहत क्या होता है कि जो बच्चा अगर बारहवीं पास किए होते हैं उनको डायरेक्ट क्या है कि ग्रेजुएशन के साथ यहाँ पर क्या है कि टीचर के लिए जो कोर्स होता है वो शामिल किए जाते हैं। मतलब दो डिग्री आपको मिल जाता है, ग्रेजुएशन भी, और आपको यहाँ पर बीएड की भी डिग्री मिल जाती है। इसमें क्या है कि ये कोर्स जो कैंडिडेट अब करेंगे, यहाँ पर देखिए बताया गया है कि जो ITEP जो कोर्स किए रहेंगे उसके आधार पर ही बहाली जो आगे अब आगामी होगी उसमें शिक्षक बनने का ऐसे कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर और भी अपडेट दिए गए हैं, छः साल में बदल जाएगी शिक्षक भर्ती की योग्यता। मतलब जो पुरानी योग्यता थी कि DElEd चाहिए, बीएड चाहिए, ये सभी योग्यता जो है अब छः सालों के अंदर में ये बदलने वाले हैं। तो अब ये जो ITEP जो कोर्स है, ऐसे अभ्यर्थी को यहाँ पर मौका मिलेगा टीचर बनने के लिए, क्योंकि ये कोर्स पूर्ण रूप से उन्हीं कैंडिडेट के लिए बनाया गया जो टीचर बनना चाहते हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, उनके लिए। ये कोर्स करेंगे तो वन से लेकर ट्वेल्थ तक की आप टीचर बन सकते हैं। पहले आप जानते होंगे DElEd करते थे, वन टू फाइव बनते थे, ग्रेजुएशन के बाद करते थे तो सिक्स टू एट के भी आप बन पाते थे। फिर आपको जो है अपर क्लास के लिए आपको DElEd करना होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर आप डायरेक्ट जो है ITEP का कोर्स करेंगे ट्वेल्थ के बाद ही, तो आप वन टू ट्वेल्व के लिए आप योग्य होंगे, डायरेक्ट आप टीचर बनेंगे। अब इसका फॉर्म हर साल आता है। मैंने एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था, बहुत कम लोग वो वीडियो देखे हैं, जिसमें हमने बताया था कि आप कैसे जो ग्रेजुएशन के साथ बीएड कर सकते हैं। ये वीडियो है, इसका बहुत जल्द अप्लाई हुआ था, अभी तो फिलहाल ऑनलाइन अप्लाई की प्रक्रिया बंद हो चुकी है। तो ये कोर्स के लिए हर साल ऑनलाइन आपको होता है। तो अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपके लिए ये कोर्स बेहतर होगा। आइए पूरी अपडेट मैं आपको समझाता हूं कि क्या कुछ बताया गया है। यहाँ पर बताया गया कि छः साल बाद यानी 2030 से शिक्षक भर्ती की जो न्यूनतम योग्यता है वो बदल दी जाएगी। चार वर्षीय एकीकृत जो शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम है, जिसे ITEP के नाम से आप जानते हैं, के आधार पर सभी तरह के शिक्षकों की बहाली की जाएगी। मतलब सभी प्रकार के शिक्षक वन टू ट्वेल्व की जो शिक्षक है, इसी कोर्स के तहत अब जो है आपकी बहाली होगी। इसमें बदलाव अभी नहीं होंगे, 2030 तक ये पूर्ण रूप से लागू कर दी जाएगी। इतना ही नहीं, वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक एक एक करके शिक्षक प्रशिक्षण के तहत अभ्यर्थियों के लिए होने वाले सभी DElEd कार्यक्रमों को समाप्त कर दिया जाएगा। मतलब DElEd जो कोर्स है आपको सत्ताईस अट्ठाईस सत्तर तक जो है ये पूर्ण रूप से जो है समाप्त कर दी जाएगी। इन बातों को ध्यान रखिएगा। फिलहाल 2024-25 सत्र ही शिक्षक प्रशिक्षण के लिए अंतिम सत्र होगा। मतलब अभी जो है इस साल आपका तो एडमिशन होगा, मतलब 24-25 सत्र है तो इनका कंप्लीट होते होते दो साल का है तो 24 से 26 हो जाएगा, 24 से 26 तक ये चलेगा, लेकिन 27 से 28 सत्र में अब आप DELEd कोर्स नहीं कर पाएंगे। दरअसल अब देश भर में शिक्षकों की बहाली के लिए न्यूनतम योग्यता में जो बदलाव है वो किया जाना है। वर्तमान में यह अलग अलग राज्यों में अलग अलग है। हालांकि जो झारखंड राज्य है वहां पर Deled जैसे पाठ्यक्रम जो है वो पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया है। ये झारखंड स्टेट है, 2023 में ही ये DELEd कोर्स को समाप्त कर दिया है। अब वहां अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो यही ITEP का जो कोर्स है उसके तहत ही आपको जो है शिक्षक की प्रशिक्षण लेने होंगे, तब जाकर आप शिक्षक बन सकते हैं। जल्द ही बिहार समेत अन्य राज्यों में भी यह जो है लागू कर दिया जाएगा। भागलपुर समेत पूरे प्रदेश में, देश भर में अब शिक्षक की जो भर्ती होगी इसके लिए जो न्यूनतम योग्यता रखी गई है इसमें बदलाव किए जाने को लेकर कार्य योजना की तैयारी की जा रही है। इसमें बिहार समेत देश भर में डाइट की संख्या में इजाफा किए जाने की योजना है। इसके बाद शिक्षकों को कई तरह से सेवाकालीन जो शिक्षण प्रशिक्षण की योजना पर जो है काम शुरू की कर दिया जाएगा। शिक्षा मंत्रालय की अंतिम अवधारणा के अनुसार आने वाले छः सालों यानी 2030 तक बिहार समेत सभी राज्यों में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के तय मानक के आधार पर बहुविषयक संस्थान को विकसित करने की तैयारी करनी होगी, जबकि शिक्षक अभ्यर्थियों को स्नातक के बाद दो वर्ष वर्ष के विशेष विषय में बीएड की डिग्री की मान्यता भी बहाल रहेगी। वही जिनके पास चार वर्षीय स्नातक डिग्री होगी या किसी विशेष विषय में एमए किया होगा उनके लिए एक वर्षीय बीएड डिग्री पर भी काम चल रहा है। मतलब क्या है कि जो कैंडिडेट अब स्नातक किए होंगे, क्योंकि ये जानते होंगे ये ITEP वाला जो कोर्स है ये बारहवीं के बाद जो बच्चे करेंगे उसके लिए बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि इनको दो डिग्री ग्रेजुएशन का भी मिल जाएगा और यहाँ पर जो शिक्षक बनने के लिए बीएड है वो भी आपको दे दिया जाएगा। लेकिन जो ऑलरेडी ग्रेजुएशन की है तो ये करेंगे तो उनको चार साल देना होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए अब वैसे अभ्यर्थियों के लिए एक वर्षीय जो है बीएड कोर्स पर भी काम चल रहा है, जो ग्रेजुएशन किए होंगे डायरेक्ट एक वर्षीय आप बीएड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है। तो आने वाले समय में ये हो सकता है कि अगर आप DELED किए रहेंगे तो हो सकता है आप शिक्षक बनने के लिए पात्र नहीं होंगे 2030 के बाद, या ऐसा हो सकता है कि अगर आपने DELED किया है, सरकार एक तय करेगी कि भाई अगर आप DELED किए हैं तो आपको एक और कोर्स करना होगा, अगर आपको शिक्षक बनना है तो। यदि आप बीएड किए हैं तो आपको एक और कोर्स करना होगा, तभी आप शिक्षक बनेंगे। ये सब जानकारी आपको जो है अगले नोटिफिकेशन में मिलेगा, क्योंकि इसमें कहीं भी इसको लेकर जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन 2000 तीस तक ये पूर्ण रूप से बंद हो जाएगा। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप ऐसे कैंडिडेट हैं, कोशिश ये करें कि ये जो कोर्स है I T E P का, इसके तहत आप ग्रेजुएशन करें, ताकि ग्रेजुएशन के साथ आप बीएड करें, ताकि आप इस लफड़ा में ना फंसे, क्योंकि ये कोर्स में वन टू ट्वेल्व का टीचर आप बन सकते हैं, जिस कक्षा के भी आपको बनना है। इस कोर्स को ही आप आने वाले समय में लागू किया जाएगा। बाकी जो बच्चे ऑलरेडी कर चुके हैं या कर रहे हैं डीएलएड बीएड, उनका क्या होगा इसको लेकर कोई अभी खास जानकारी नहीं है। वो रद्द होगा या क्या होगा उसको लेकर जैसे ही कोई अपडेट आता है आप हमें कमेंट आप आ, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपको उस पर video बना कर बता दूंगा। बाकी आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, ये जो बदलाव हो रही है ये कैसा बदलाव है, आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। बाकी यहाँ पर इन्होंने दो पॉइंट बताया है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक एक एक कर कर जो समाप्त हो जाएंगे DELEd कार्यक्रम, मतलब सत्ताईस अट्ठाईस में तो पूर्ण रूप से ये बंद हो जाएगी बिहार में भी। इसके अलावा छः सालों में राज्यों को यूजीसी के बताई बहुविषयक संस्थान के लिए करनी होगी तैयारी। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो इस प्रकार का कोर्स अभी नहीं कराते, क्योंकि इस बार हमने video बनाया था, इसमें हमने देखा है कि बिहार का कोई कॉलेज था ही नहीं, तो इसमें बदलावे होंगे, बिहार में भी बहुत सारे कॉलेज ऐड किए जाएंगे ताकि बच्चे अगर चाहे तो बिहार से भी ये कोर्स कर सकते हैं। तो आगे के जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। ये एक काफ़ी बड़ी बदलाव था जिसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा था। इस video को आप अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर करें और आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। हमारे साथ Whatsapp Channel, Telegram से ज़रूर जुड़े हर लेटेस्ट अपडेट की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद।